Subscribe कीजिए Scholar Elite Channel को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आज जो है Physics के 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये 50 क्वेश्चन की जो सीरीज़ है आपको कंटिन्यू मिलेगी और Physics के हम 50-50 क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि Railway के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा और सभी एग्ज़ामों के लिए रहेगा और उसमें जो है हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर हम पहले क्वेश्चन की बात करें आज का, तो जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि कार्य का जो मात्रक है वो क्या है। तो कार्य का जो मात्रक होता है यानी कि कार्य, वर्क, जूल, न्यूटन, वॉट या डाइन। तो ये देखिए Rrb भोपाल जो Railway रिक्रूटमेंट बोर्ड है उसमें आया हुआ है, टीसी में आया हुआ है 2005 में, यूपीपीएससी में भी आया हुआ है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है जूल। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि प्रकाश वर्ष की इकाई क्या होती है। तो मतलब यह प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? दूरी की होती है, प्रकाश तीव्रता की होती है, समय की द्रव्यमान की। तो प्रकाश वर्ष जो है दूरी की इकाई होती है। एम्पियर किसका मात्रक है? ये भी देखिए Rrb में आया हुआ था। एम्पियर किसका मात्रक है? तो एम्पियर जो मात्रक होता है वो होता है विद्युत धारा का। तो एम्पियर जैसे कि हम बोलते हैं ना कि आ, कोई पूछता है हमसे क्वेश्चन कि आपके घर में कितने एम्पियर की धारा बहती है, तो हम बोलते हैं कि भैया पाँच एम्पियर की धारा बहती है। तो एम्पियर किसका? विद्युत धारा का मात्रक हो गया। अब यहाँ पर एक सही जोड़ी आपको दी गई है इस क्वेश्चन नंबर में कि आपको सही जोड़ी मिलाना है। तो देखिए इसमें क्या है कि उच्च वेग, फिर तरंग दैर्घ्य है, फिर दाब है और फिर ऊर्जा है यहाँ पर, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि आपको सही जोड़ी मिलाना है। तो इसमें क्या है कि उच्च वेग है, तो उच्च वेग वाला जो है मैक संख्या से होता है, तरंग दैर्घ्य का एमस्ट्रॉम होता है, दाब का पास्कल है और ऊर्जा का मात्रक यहाँ पर जूल है। तो ये चारों जो है सही है, मतलब एक आमने सामने ही है चारों। तो इसका आंसर है थर्ड वाला, पहला का ए, दूसरे का बी, तीसरे का सी और चौथे का आपका डी ही होगा। तो ये जो है चारों सेम है। पांचवा भी सही जोड़ी है आपका। और ये देखिए आईएएस का क्वेश्चन है तो बनी सी बात है, कुछ तो स्पेशल रहेगा उसमें। आ, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास पांचवें नंबर का, उसमें ये बोला जा रहा है कि अगेन सही जोड़ी है। और इधर देखिए वो सब दिया गया है कि जूल किसका मात्रक है, तो अभी हमने पढ़ा था ऊपर कार्य का मात्रक है जूल, तो पहले का तीसरा है। एम्पियर धारा का मात्रक है, वॉट जो है सामर्थ्य का मात्रक है, वोल्ट विभवांतर का मात्रक होता है और कैलोरी जो है ऊष्मा का मात्रक होता है। तो इस हिसाब से इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहले का तीसरा। तो देखिए बस पहले का तीसरा एक ही में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए वाला। और ये देखिए यूपीपीएससी का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यहाँ पर है। तो ये पांच क्वेश्चन हुए। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, छठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो छठवां क्वेश्चन जो है हमारे पास, उस क्वेश्चन की बात करें तो इसमें दिया गया है कि भैया सूची फिर से मिलाना है आपको। तो त्वरण जो है यहाँ पर भौतिक राशियाँ हैं और इकाई है। तो त्वरण की इकाई की अगर हम बात करें तो त्वरण की इकाई क्या होती है, बल की इकाई क्या होती है, कृत कार्य की इकाई क्या होती है और आवेग की क्या होती है। तो जैसे आपके वो बल को पता है आपको कि बल का न्यूटन होता है, तो तीसरा जो होगा मतलब सेकंड का तीसरा होगा, तो सेकंड का तीसरा आप ढूंढो किसमें है, बी में है और डी में है, तो या तो आंसर बी होना चाहिए या डी होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें कार्य, तो कार्य का मात्रा का भी हमने क्या पढ़ा था, जूल पढ़ा था, यानी कि थर्ड का होना चाहिए फर्स्ट, तो थर्ड का फर्स्ट कौन से में, डी में है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बाकी आपको करने की जरूरत ही नहीं है, है ना, क्यों। और जो त्वरण है, त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति आप सेकेंड स्क्वायर। तो इस तरीके से जो है एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं इसको। आप एक से दो अगर इनमें एक या दो आप इसको निकाल लेते हो तो इजीली आप आंसर को क्रैक कर लोगे। अगला प्रश्न देखते हैं सातवें नंबर का कि निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, कौन सा समय का मात्रक नहीं है। तो ये प्रकाश वर्ष, जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि प्रकाश वर्ष समय का मात्रक नहीं, वो दूरी का मात्रक होता है। तो इसलिए जो है ये क्वेश्चन यहाँ पर ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। ये भी Rrb भोपाल में पूछा गया है। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न है हमारे पास कि आठ, ठीक है, आठ पारसेक जो है किसकी इकाई है, पारसेक। तो पारसेक भी भैया दूरी की ही इकाई होती है, यूपीएससी में पूछा गया पेपर है ये। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न है हमारे पास कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है। डेसिबल ध्वनि की प्रबलता एकदम सही है, अश्वशक्ति शक्ति की जो है इकाई है सही है, समुद्री मील नौसालन जो है नौ संचालन दूरी के लिए है एकदम सही है, और सेल्सियस की बात करें तो भैया ऊष्मा की इकाई नहीं है सेल्सियस, तो यहाँ पर डी वाला जो है गलत हो जाएगा, यानी कि डी हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं ल्यूमेन किसका मात्रक है। तो ल्यूमेन जो मात्रक है भैया वो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक, इसका ज्योति फ्लक्स का मात्रक है ल्यूमेन। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि क्यूरी, क्यूरी किसकी इकाई है। तो भैया क्यूरी, मैडम क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी, तो रेडियो एक्टिविटी धर्मिता यानी कि रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई हो जाएगी क्यूरी। ये एसएससी का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। दाब का मात्रक क्या है, ये भी अगेन देखिए एएसएम असिस्टेंट स्टेशन मास्टर का क्वेश्चन है। तो दाब का मात्रक क्या होता है, तो दाब का मात्रक होता है यहाँ पर पास्कल। अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न हमारे पास कैंडेला, कैंडेला किसका मात्रक होता है, तो कैंडेला जो है ज्योति तीव्रता का मात्रक यहाँ पर होता है। अगले प्रश्न की बात करें जूल किसकी इकाई है, तो जूल जो है ऊर्जा की इकाई है। किसकी इकाई है, ऊर्जा की इकाई है जूल। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है यहाँ पर कि जो ये पंद्रहवें नंबर का प्रश्न है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू हुई थी। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में बताना है। और ये क्वेश्चन मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जब हमने Physics डिटेल में पढ़ा था एनसीईआरटी वाला सीरीज, उसमें इस क्वेश्चन को मैंने बताया था, कई बार मैंने इसको पॉइंट आउट किया था कि भैया ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आता है, तो इसलिए यहाँ पर इसको आंसर मैं नहीं बता रहा हूँ। आपको जो है इसका कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो होने वाला है हमारे पास वो यह है कि खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं। तो जो खाद्य ऊर्जा होता है उसको हम कैलोरी में मापते हैं कि कितने कैलोरी की आपको डेली ज़रूरत है, उन सब चीज़ों से हम इसको माप सकते हैं। विद्युत मात्रा की इकाई क्या होगी? विद्युत मात्रा की इकाई क्या होगी? यहाँ पर इंपॉर्टेंट है क्योंकि मात्रा पूछा गया है। तो विद्युत मात्रा की इकाई की अगर हम बात करें तो देखिए ऑप्शन है हमारे पास एम्पियर है, हमारे पास ओम है, हमारे पास वोल्ट है और हमारे पास कूलाम्ब है। चार ऑप्शन हमारे पास दिए हुए हैं। तो विद्युत धारा का मात्रक और विद्युत मात्रा का मात्रक, ठीक है, यहाँ पर दोनों क्वेश्चन को समझने वाली बात है, इसलिए मैं इतना टाइम ले रहा हूँ क्योंकि आपके पास एम्पियर भी है और आपके पास वोल्ट भी है। तो अगर विद्युत धारा का मात्रक पूछता तो वो हो जाता एम्पियर, लेकिन यहाँ पे जो है विद्युत मात्रा पूछी गई है तो वो वोल्ट में आप लोगों कि कितनी मात्रा चाहिए आपको, 50 वोल्ट, 60 वोल्ट, 70 वोल्ट कितना चाहिए, तो मात्रा है तो वोल्ट इसका आंसर जाएगा। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला है Si पद्धति में लेंस की इकाई क्या होती है? तो डायोप्टर से हम नापते हैं लेंस को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायोप्टर से इसको नापा जाता है। डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो डेसिबल की अगर हम बात करें तो डेसिबल से हम वातावरण में ध्वनि यानी कि मेनली जो है ध्वनि को नापते हैं, डेसिबल उसकी इकाई होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि एम्पियर क्या नापने की इकाई है? तो एम्पियर किसकी इकाई है? तो भैया करंट की इकाई होती है एम्पियर। और यंग प्रत्यास्थता गुणांक का Si मात्रा क्या होता है? तो यंग प्रत्यास्थता गुणांक का Si मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये इसका सही आंसर होगा। निम्न युग्मों में से किस भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र होते हैं? तो विमीय सूत्र जो समान होते हैं भार और बल के विमीय सूत्र होते हैं। तो भार और बल के जो विमीय सूत्र होंगे वो एक से होंगे। ऊष्मा संवाहकता गुणांक का आयाम यानी कि बीमा क्या होता है? तो M L T minus three theta minus one यहाँ पर होता है। तो ये ई एस एम में पूछा गया था गोरखपुर बोर्ड के एग्जाम में। अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगले जो आगे जो हमारे पास प्रश्न की सीरीज है, अगर हम बात करें तो चौबीसवें नंबर की प्रश्न है। तो इस प्रश्न में बात करते हैं कि निम्न में से कौन वेक्टर मात्रा है, मतलब वेक्टर क्वांटिटी कौन है इसमें से। तो वेक्टर क्वांटिटी की अगर हम बात करें तो यह है बल। बल जो है एक वेक्टर क्वांटिटी के अंतर्गत यहाँ पर आता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न है हमारे पास पच्चीसवें नंबर का। तो पच्चीसवें नंबर के अगर हम प्रश्न की बात करें तो वो है निम्न में से कौन एक सदिश राशि है। तो सदिश राशि इसमें से अगर हम बात करें तो द्रव्यमान एक सदिश राशि नहीं है, बाकी संवेग, वेग और कोणीय वेग तीनों जो है सदिश राशि हैं। अदिश राशि इनमें से क्या है? तो भैया ऊर्जा एक अदिश राशि है, बाकी जो है यहाँ पर दोनों सदिश राशि के अंतर्गत आते हैं। निम्न में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो संवेग एक सदिश राशि है, बाकी दाब, ऊर्जा और कार्य सदिश राशि नहीं है। निम्न में से कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? तो ये है आयतन। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा भैया, हमारा डिटेल भाग देखना पड़ेगा Physics का, उसमें मैंने आपको बताया कि कौन सी राशि को कैसे पहचानते हैं कि सदिश है या वो अदिश है।
निम्न में से सदिश राशि कौन सी है? तो इनमें अगर देखिए लंबाई, समय, द्रव्यमान, ये सदिश राशि नहीं है, सदिश राशि है आपका वेग। यहाँ पर कौन है? वेग यहाँ पर सदिश राशि हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीसवें नंबर का कि दो वेक्टर जिसका मान अलग है और उनका परिणामी शून्य होगा। दो वेक्टर आ, जिनका मान अलग होगा और उनका परिणामी शून्य होगा तो क्या होगा? तो उनका परिणामी शून्य नहीं हो सकता, यानी कि दो वेक्टर अलग अलग हैं तो उनका परिणाम जो है शून्य नहीं होगा। और यहाँ पे बी ऑप्शन था शून्य होगा और उनकी दिशा अलग हुई, ये ऑप्शन था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका थर्ड वाला। अगला प्रश्न है त्वरण ज्ञात करने के लिए सही फॉर्मूला, तो ए बराबर जो है यहाँ पर v minus U upon T होता है, इससे हम त्वरण निकाल सकते हैं। बेसिक सा फॉर्मूला है जिसको हमने पढ़ा है, जो कैसे डिराइव होता है, v बराबर u प्लस ए टी से होता है, है ना, v बराबर u प्लस ए टी, तो उससे आप क्या करोगे, पक्षांतर कर दोगे। देखिए v बराबर u प्लस ए टी, आपने u को इधर किया तो क्या हो गया भैया, v माइनस यू हो गया, बचा ए टी। अब इसमें से a निकालना है तो t को नीचे कर दो, तो यहाँ पे क्या बचेगा a, तो a बराबर v minus U upon T हो गया यहाँ पर। तो इस तरीके से जो है इसको आप डिराइव कर सकते हो, तो इसका आंसर हो जाएगा पहला वाला। अगला प्रश्न है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जा सकती है? तो वो राशि है भैया द्रव्यमान। द्रव्यमान को आप यहाँ पर जो है डिराइव कर सकते हो। अगला प्रश्न जो है कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु का क्या होगा? तो यहाँ पर उसका त्वरण समान होगा। शून्य में अगर कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से गिरती है तो उसका त्वरण जो है एक समान हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक लड़की झूले पर बैठी है और स्थिति में झूला झूल रहे, बैठी स्थिति में, और उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलन का आवर्तकाल क्या होगा? तो भैया दोलन का आवर्तकाल जो है यहाँ पर कम हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर कोई लड़की नहीं, कोई भी चीज़ अगर उस पर बैठा हुआ है, कोई भी लड़का बैठा हुआ, आदमी बैठा हुआ, अचानक से वो खड़ा हो जाए तो दोलन का आवर्तकाल जो है कम हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न जो है यहाँ पर वो है कि पैंतीसवें नंबर का कि घूर्णन करती हुई एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है तो मेज की कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो कोणीय वेग जो है उसका कम हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न हमारे पास थर्टी नाइन नंबर का इसमें दिया गया है कि किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण कैसा होगा? तो इसका आंसर है आपका बी वाला, बल के अनुक्रमानुपाती होता है। क्या होता है? बल के अनुक्रमानुपाती होता है। चालीस नंबर का प्रश्न बात करते हैं, इसमें क्या दिया गया है, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया के संबंध में बल क्या होता है? तो परिणाम बराबर होना जरूरी नहीं है, किंतु उनकी दिशा समान होनी चाहिए, तो ये इसका सही आंसर होगा। तो तीसरा नियम क्या है कि भैया क्रिया के प्रति जो है विपक्ष में एक प्रतिक्रिया होती है, जैसे कि आप किसी दीवार पे आप मुक्का मारते हो तो लगभग उतना ही इम्पैक्ट आपको वापस देखने को मिलता है।
अगला प्रश्न है, प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, क्या है? तो ये देखिए भैया न्यूटन का जो है तृतीय नियम है न्यूटन का, यही जो अभी हमने ऊपर वाला क्वेश्चन पढ़ा। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के उस पे है? तो ये भी तृतीय नियम पे, क्योंकि आपने देखो पानी को जितना हटाते हो उतना वो आपको आगे धकेलने की कोशिश करता है, तो वही क्रिया के जो है विपरीत प्रतिक्रिया बल होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि कोई पिंड तब तक विरामावस्था में बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं होगा, यह कथन किसका है? तो भैया यह कथन न्यूटन जी का है। यहाँ पर किसका है? न्यूटन का यह कथन है, जड़त्व अवस्था का ये कथन दिया गया है। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि न्यूटन की गति के नियम, ठीक है, न्यूटन की जो गति है उसके नियम के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो अगर हम कथन सत्य की बात करें तो देखो ये गति के नियम के अनुसार पहला है कि प्रथम नियम में बल की परिभाषा ज्ञात की जा सकती है, बिल्कुल सही है। द्वितीय नियम में बल की परिभाषा ज्ञात की जा सकती है, गलत है। दूसरे द्वितीय नियम में जो है आपको बल का व्यंजक प्राप्त होता है। तृतीय नियम से संवेग संरक्षण सिद्धांत प्रतिपादित होता है, ये भी गलत है। संवेग संरक्षण दूसरा नियम है, उपयुक्त सही, तो ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा बस ए वाला फर्स्ट। पैंतालीसवें नंबर की बात करते हैं तो पैंतालीसवें नंबर का जो हमारे पास जो वो है प्रश्न, उसमें क्या है कि किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है, तो इसको हम जड़त्व कहते हैं। क्या बोलते हैं? जड़त्व इसको बोला जाता है पहले नियम के अनुसार। अगला प्रश्न जो है यहाँ हमारे पास 46 नंबर का, इसमें यह बोला गया है कि न्यूटन की गति का प्रथम नियम आ, क्या कहलाता है? तो न्यूटन की गति का जो प्रथम नियम कहलाता है वो कहलाता है भैया जड़त्व का नियम। गाड़ी और जो देखिए संवेग संरक्षण का दूसरा नियम है और गतिशीलता का नियम, इनमें से कोई नहीं, तो जो सेकंड है संवेग संरक्षण का नियम। अगला प्रश्न है कि गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? तो भैया ये जो है मेनली घर्षण बल के कारण होता है। क्या होता है? पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैर पर आरोपित बल होता है और जो जमीन है और उसके बीच में घर्षण बल लगता है ताकि वो आगे बढ़ पाए। और अगर हम बात करें तो मेनली जो है वो जमीन पर पैर से रखकर उसको अपने आप को आगे की तरफ धकेलता है और जमीन पे वो फोर्स लगाता है जिससे जो है वो आगे बैलगाड़ी खिंचती है। अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न हमारे पास कि गतिशील वाहन अचानक रुक जाता है, यात्री सामने की ओर गिर पड़ता है, वो क्या है? तो यात्री के शरीर का निचला भाग रुक जाता है लेकिन ऊपरी भाग जड़त्व के कारण गतिशील अवस्था में रहता है, क्योंकि नीचे का पोर्शन मेनली आपकी गाड़ी से टच रहता है, ऊपरी हिस्सा नहीं रहता, जिस कारण से वो गतिशील ही बना रहता है और आगे की ओर झुक जाता है। रॉकेट के सिद्धांत पर कार्य करता है तो भैया ऊर्जा संरक्षण के नियम पर रॉकेट जो है यहाँ पर काम करता है। अगला प्रश्न जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा आज के हमारे इस वीडियो का, अश्व एक मतलब जो अश्व है यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका होती है, किस कारण से भैया? विश्राम का जड़त्व का, क्योंकि वो घोड़े पे बैठा हुआ है और रुका हुआ है एकदम, स्थिति उसकी जो जड़त्व की है, अचानक से घोड़ा चल गया तो क्या होगा, एकदम से जो है वो आग जो है पीछे की ओर गिरेगा, आगे की ओर नहीं गिरेगा। विराम अवस्था में एकदम से वो पीछे की ओर जाएगा और गतिशील अवस्था में ब्रेक लगाने पे वो आगे की ओर जाता है।
तो यहाँ पर जो है ये क्वेश्चन समाप्त होते हैं आपके 50 क्वेश्चन, ये पहला भाग था। अगर आपको अच्छा लगा है तो बताइए। देखिए लूसेंट से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, क्योंकि कई बच्चों ने मुझे कमेंट किया कि सर लूसेंट कवर करा दीजिए, तो लूसेंट जो है यहाँ पर मैं कंप्लीट करा रहा हूँ ऑब्जेक्टिव वाली। इसमें हम Physics के पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले 50 क्वेश्चनों में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।